तो प्यारे साथियों नमस्कार। आज की इस हम लोग क्लास में ganga River System को पढ़ेंगे और इसे मैप के माध्यम से आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हाँ, हमारे भारत में एक राज्य है उत्तराखंड, आप लोगों ने इसका नाम जाना होगा। और इस उत्तराखंड में चार बड़े प्रमुख धाम हैं। कौन-कौन से धाम हैं जो हम लोग पढ़ चुके हैं, जिसमें है सबसे पहले हम लोग वेस्ट टू, ये वेस्ट है और ये ईस्ट है, ईस्ट मतलब पूरब, ठीक है। इस तरह से एक मैप में बनाऊंगा, मैं सीक्वेंस में लगवा दे रहा हूँ। सबसे पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर एक धाम है, चार धाम, यमुनोत्री, यमुनोत्री, ठीक है। पहला कौन सा है? यमुनोत्री। इसके बाद हम लाते, दूसरा है आप लोगों का वो है गंगोत्री, फिर है तीसरा है आप लोगों का केदारनाथ, और चौथा है आप लोगों का बद्रीनाथ, बद्रीनाथ, ठीक है। तो चार धाम कहाँ पर हैं? उत्तराखंड में। क्लियर है। इस क्लास में मैं यूनिक तरीके से आप लोगों को ganga River System पढ़ा रहा हूँ, जिसमें आप बहुत अलग तरीके से इसको याद भी कर लेंगे साथ के साथ। इवन मैं क्लास में ज्योग्राफी में तो लिखवाना पसंद नहीं करता हूँ, चाहता हूँ कि मैप पर ही आप लोगों की चीज़ें याद हो जाए। तो आप लोगों में से किसी ने डिसाइड करा, आपके परिवार वालों ने, आप लोगों ने, कि चलो गर्मियों की, गर्मियों में चार धाम की यात्रा कर लेते हैं। आप लोगों ने डिसाइड क्या किया कि चार धाम की यात्रा कर लेते हैं, कहाँ पर? उत्तराखंड में, ठीक है। चार धाम, ये अभी चारों धाम पर आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर मंदिर आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। आप में से कुछ लोग जा भी चुके होंगे या जाने का प्लान करें। तो चार मंदिर हैं उत्तराखंड में, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस वाले मंदिर से, बद्रीनाथ मंदिर से अपनी यात्रा का शुभारंभ कर रहे हैं। यानी हम लोगों ने गाड़ी उठाई, पहले हरिद्वार पहुंचे, फिर ऋषिकेश, और ऋषिकेश से पहुंच गए सबसे पहले बद्रीनाथ, ठीक है। तो बद्रीनाथ में हम लोगों ने देखा, बद्रीनाथ में हम लोगों ने देखा कि वहाँ पर एक, अ, जो रिवर है बद्रीनाथ में, उसको हम लोग, अ, जो है वो देखेंगे। उसका नाम है वो है कौन सी, अगर हम बद्रीनाथ की बात करें तो एक रिवर आप लोगों को प्यारे बच्चों देखने के लिए मिलेगी इस बद्रीनाथ मंदिर के टेम्पल के पास से, और इस मंद-, इसका नाम है अलकनंदा। इसका नाम क्या है? अलकनंदा। क्या नाम है इस मेजर रिवर का? अलकनंदा, ठीक है। तो अलकनंदा रिवर इस बद्रीनाथ टेम्पल के आसपास से ओरिजिनेट होती है। बात क्लियर हो गई, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब आप लोगों ने बद्रीनाथ टेम्पल के, अ, जो हैं वो, अ, दर्शन किए। दर्शन करने पर आपको पता लगा कि इस ये जो मंदिर है वो अलकनंदा मंदिर के नदी के किनारे पर बना हुआ है। क्लियर हो गया। अब थोड़ा आप लोग नीचे आते हैं। जैसे जैसे आप नीचे आते हैं आप लोग देखते हैं कि आपको जो है नदियों के संगम, जिसे उत्तराखंड में बड़े मेन हैं पंच प्रयाग नाम से हम लोग जो हैं जाते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को इस नदी, इसी मंदिर के आसपास एक रिवर मिलेगी जिसका नाम है धोली गंगा। और धोली गंगा, इस धोली गंगा जब अलकनंदा में मिली तो इस जगह को कहा गया विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग, ठीक है। क्या कहा गया बच्चों? विष्णु प्रयाग। और विष्णु प्रयाग इसलिए कहा गया क्योंकि भगवान बद्रीनाथ का जो मंदिर है वो भगवान विष्णु का है, इसलिए इस जगह का नाम क्या रखा गया? विष्णु प्रयाग। बात क्लियर हो गई? किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताएँगे फटाफट से। फिर हम लोग और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने पर हम लोग देखते हैं क्या कि थोड़ा नीचे, इसको मैं हटा देता हूं एक मिनट के लिए। यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर एक नदी और है, इसका नाम है नंदाकिनी। नंदाकिनी और नंदाकिनी, ये नंदाकिनी रिवर जब इस अलकनंदा में मिलती है तो इस जगह का नाम पड़ जाता है क्या? नंद प्रयाग। क्या पड़ जाता है प्यारे बच्चों? नंद प्रयाग। ठीक है, आप एक एक चीज को समझते रहना, ठीक है, और याद भी करते रहना। नंदाकिनी मिली तो नंद प्रयाग, धोली गंगा मिली तो विष्णु प्रयाग। अभी हम लोग कहाँ से आ रहे हैं? अभी हम लोग बद्रीनाथ मंदिर से यात्रा करके दर्शन करके नीचे की ओर आ रहे हैं। बात क्लियर है? अभी हम और नीचे चल रहे हैं और हम लोगों ने देखते हैं क्या, तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं क्या, एक नदी जिसका नाम है, एक नदी और मिलती है और इसका नाम है पिंडर। इसका नाम क्या है? पिंडर। ये नदी जो पिंडर है, ये नदी अलकनंदा में मिलती है और इस जगह का नाम कर देती है कर्णप्रयाग। क्या नाम कर देती है? कर्णप्रयाग। इसका नाम जो है हमें देखने के लिए मिलता है प्यारे बच्चों। आगे बढ़े, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? अब यहां पर आने के बाद हम लोग पहले धोली गंगा मिली तो रुद्र विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग में नंदाकिनी और कर्णप्रयाग में पिंडर मिली। अब हम लोग यहाँ पर यानी नीचे आ जाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आके हमने देखा कि ये जो तीनों नदी, ये सारी तीनों के तीनों हैं, ये हम लोग पढ़ते हैं चमोली डिस्ट्रिक्ट में। आप लोग याद रखेंगे ये तीनों कौन से डिस्ट्रिक्ट में हैं? उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में। चमोली डिस्ट्रिक्ट जहां पर फ्लावर्स ऑफ वैली, फूलों की घाटी स्थित है। बात क्लियर? हेमकुंड साहिब सिखों का पवित्र स्थल भी यहीं पर है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। माना, जो माना गांव है, माना पास, वो भी यहीं पर है, बद्रीनाथ टेम्पल से छः पाँच छः किलोमीटर ऊपर है, बस इसी के पास में। बात क्लियर होगी? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए, अब जब यहाँ पर आए तो यहाँ पर आके पता चला, यहाँ पर जब हम आके खड़े हुए अपनी गाड़ी लेकर, कि एक नदी, एक रिवर और यहाँ से ऊपर की ओर से यहाँ से होती हुई आई है और यहाँ पर आके मिल गई। और पता चला कि इस नदी के साथ साथ ऊपर जब जाएँगे तो हम केदारनाथ पहुँच जाएँगे। जब आप लोग अपने दोस्तों और अपने फैमिली के साथ यहाँ पर आए तो परिवार में डिस्कस हुआ कि भाई चार धाम की यात्रा पे तो निकले, तो पहला धाम तो कंप्लीट हो गया, अब दूसरे धाम पर चलो। तो दूसरे धाम पर जब आप केदारनाथ पहुँचे तो आपको पता लगा कि जो केदारनाथ मंदिर है, ये जो रिवर है, ये रिवर वही है मंदाकिनी, और ये मंदाकिनी वही है जिसमें सन 2013 में उत्तराखंड में बाढ़ आई थी। बात क्लियर हो गई? तो क्वेश्चन बनेगा कि केदारनाथ मंदिर कौन सी नदी पर है? वो है मंदाकिनी। बद्रीनाथ कौन सी पर है? अलकनंदा। बात क्लियर होगी? किसी को भाई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताते रहेंगे सारे बच्चे, ठीक है। अब जब मंदाकिनी भी विशाल नदी है, इसमें बाढ़ आई थी, आपने देखा है 2013 में मंदाकिनी, और ये बड़ी मेजर जो रिवर है, जो मैंने येलो कलर में आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये मैं ये बड़ी रिवर है, ठीक है, ये मेजर रिवर है। ये कौन सी बताई थी मैंने? अलकनंदा, ये अलकनंदा है। और मंदाकिनी और अलकनंदा जब दो बड़े पानी के सोर्स, वाटर के सोर्स मिलेंगे तो क्या हो जाएँगे? एक ह्यूज वाटर क्वांटिटी बनाएँगे, और इसका नाम ही क्या हो जाएगा, यहाँ पर नाम याद रखेंगे, वो नाम है, आप लोग याद रखेंगे, रुद्रप्रयाग। रुद्र मतलब विशाल, पानी का एक भयंकर स्वरूप, रुद्रप्रयाग, ठीक है। बिकॉज दोनों पावरफुल, बद्रीनाथ की नदी और केदारनाथ की नदी जब आपस में मिली तो रुद्र हो गया। एक याद करने के तरीके से आप लोग सोचते हैं। तो यहाँ पर आप दर्शन करके अब यहाँ पर नीचे आ गए आप लोग। बात क्लियर है? आपने दो धामों के दर्शन कर लिए, बद्रीनाथ विच इज लोकेटेड या situated on bank of Alaknanda, ठीक है, एंड सेकंड आपने देखा Kedarnath temple which is bank of Mandakini. बात क्लियर हो गया? अब हम नीचे आते हैं, नीचे हम लोग और आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग जब बढ़े यहाँ से दर्शन करके, अब नीचे हम लोग चल रहे हैं। अब यहाँ से ये नदी जो है ये अलकनंदा ही है, अभी भी क्या है, ये अलकनंदा है प्यारे बच्चों। और अलकनंदा जब हम लोग देखेंगे आगे तो यहाँ पर एक नदी आप लोग देखते हैं। अब यहाँ पर जब आए तो आप लोगों ने देखा कि भाई अभी अब तीसरा धाम हमें कंप्लीट करना है। तो तीसरा धाम कंप्लीट करने के लिए आप लोग चले जाते हैं कहाँ पर? गंगोत्री। कहाँ पर चले जाते हैं प्यारे बच्चों? गंगोत्री में। गंगोत्री मतलब वेयर गंगा इज ओरिजिनेट, यानी गंगोत्री से ही क्या निकलती है? गंगा निकलती है, जिसे हम लोग कहते हैं। तो ये नदी कौन सी है? भागीरथी।
भागीरथी, ठीक है, ये भागीरथी नदी। और ये कहाँ पर मिली? ये अलकनंदा ही है। अलकनंदा में भागीरथी मिली, तो इस नदी का नाम क्या पड़ गया आप लोग याद रखेंगे, वो था देवप्रयाग। बिकॉज भागीरथी नदी को देवताओं ने, राजा भागीरथ ने बुलाया था, इसलिए इस जगह का नाम क्या रखा गया? देवप्रयाग। मतलब देवों के आह्वान पर गंगा नदी का जो है वो जन्म हुआ था, ऐसी आप पुरानी कथाओं में सुनते हैं। तो इस जगह का नाम क्या रखा गया इसका। यहाँ पर एक, एक छोटी रिवर है जिसका नाम है भीलांगना, भीलांगना नदी। और भीलांगना नदी यहाँ पर इससे मिलकर यहाँ पर बनाती है टिहरी डैम। टिहरी डैम आप लोग नोट करेंगे क्या बनाती है, टिहरी डैम। और टिहरी डैम क्या है भाई? Which is the highest dam of India, और जिसकी हाइट कितनी है? 261 मीटर। ठीक है, ये आप लोग याद रखें। और ये कौन से जिले में पड़ेगा? ये टिहरी डिस्ट्रिक्ट में ही आप लोगों को पड़ेगा। जबकि गंगोत्री कहाँ पर है? ये है आपका उत्तरकाशी में, उत्तरकाशी। ठीक है, केदारनाथ कौन से जिले में है? रुद्रप्रयाग। और बाकी ये सारे चमोली डिस्ट्रिक्ट में। क्लियर? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं भाई? याद हो रही हैं चीजें, समझ में आ रहा है? चलिए, तो अब यहाँ से हम लोग आगे बढ़ेंगे। अब हमने गंगोत्री के दर्शन करे और हमें पता चला कि जो गंगा है, गंगोत्री टेम्पल इसी के पास में है, और यहीं पर एक ग्लेशियर है जिसका नाम है गोमुख, जिसका नाम क्या है? गोमुख ग्लेशियर। उसी से इस भागीरथी का ओरिजिनेट होता है, इसका उद्भव होता है। क्लियर है? आगे बढ़े। तो अब अगर हम बात करें, ठीक है, तो आगे अगर हम मिलेंगे भीलांगना और यहाँ तक आने के बाद, अब यहाँ से आने के बाद, अब हम देवप्रयाग के बाद इसका जो नया नाम हो जाता है, मतलब इसका जो नया नाम हो जाता है वो हो जाता है यहाँ से अब गंगा। क्या नाम हो जाता है प्यारे बच्चों? गंगा। और गंगा फिर अब नीचे यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। और यहाँ से आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर एक इस जगह का नाम पड़ेगा ऋषिकेश, और ऋषिकेश से आगे आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर पड़ेगा हरिद्वार। बात क्लियर होगी सभी को? आगे बढ़े, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताइए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम में सबसे ज्यादा यही प्रयाग आपसे पूछे जाएंगे। धौली गंगा विष्णु प्रयाग, नंदाकिनी नंद प्रयाग, पिंडर कर्ण प्रयाग, मंदाकिनी अलख रुद्र प्रयाग एंड भागीरथी देव प्रयाग। क्लियर है?
आगे जब हम लोग अब अब बढ़ेंगे, जैसे जैसे हम लोग और आगे बढ़ रहे हैं तो हम लोग देखते हैं क्या वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और वो है अगर हम लोग देखेंगे अब हरिद्वार से हरिद्वार तक तो ये शिवालिक और हिमालय के पहाड़ों क्षेत्र में रहती है, पर अब हरिद्वार के बाद इसकी एंट्री हो जाती है और उसको हम लोग कहते हैं क्या, जब हम लोग देखते हैं प्यारे बच्चों प्लेन में, ग्रेट प्लेन जिसे हम कहते हैं, मैदान में इसकी एंट्री हो जाती है। तो इस मैप को मैं आगे अब हरिद्वार से कंटिन्यू करूंगा। अब ये हरिद्वार है, मान लेते हैं ये हरिद्वार है, ठीक है, और हरिद्वार से गंगा भारत में पूरब की ओर चली जाती है। और यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर इस पार्ट में ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है बांग्लादेश में जाकर। तो यहाँ पर अब हम, हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर इसमें अब जो हमने एक मंदिर रह गया था, अभी हमारा एक ये वाला मंदिर रह गया ना यमुनोत्री, तो यमुनोत्री से कौन सी निकलती है? यमुना, बंदरपूछ से। इससे कौन सी निकलेगी? यमुनोत्री, मतलब यमुनोत। और यही यमुना आप लोग देखेंगे दिल्ली, आगरा और मथुरा, मथुरा होती हुई कहाँ पर आप लोग देखेंगे, कहाँ पर ये आगरा और मथुरा होती हुई कहाँ पर मिल जाएगी? ये मिल जाएगी प्रयागराज में। बात क्लियर हो गई सभी को? कोई दिक्कत तो नहीं भाई? आप अपने पेज पर जो है इसी लाइन से आगे को इसको ऐसे मोड़ लेना अपने पेज पर ऐसे बस, ठीक है, मतलब इसको ऐसे जो मैंने हरिद्वार खींचा है ना ऐसे मोड़ लेना बस, ठीक है, जब आप अपने नोट्स मेकिंग करें। तो अब यहाँ से हरिद्वार के बाद आप लोग देखेंगे कि कौन-कौन से जिलों से होती है। हरिद्वार हो गया, बिजनौर हो गया, बिजनौर, ठीक है, मतलब बिजनौर से आप लोग देखेंगे। फिर इसके बाद मैं मेजर मेजर शहर आपको लिखवाऊंगा। बिजनौर के बाद आप लोग देखेंगे ननौरा, ननौरा पड़ेगा बुलंदशहर, ये भी कई बार आ चुका है ननौरा, ठीक है। उत्तर प्रदेश का फर्रुखाबाद भी पड़ता है। फिर आप सीधा लिखेंगे यही आपका यहाँ जाएगा फर्रुखाबाद, ठीक है। फिर है आपका कानपुर और फिर आपका प्रयागराज। फिर आप लोग देखेंगे यहाँ पर बनारस, फिर आगे आएंगे पटना, और फिर ये थोड़ा सा इसमें झारखंड में जाने के बाद, झारखंड में जाने के बाद ये जो है आ, हुगली नदी मिल जाती है इसमें, और ये बनाती है यहाँ पर फरक्का बांध, फरक्का डैम, ये लिखेंगे वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो और बाद में ये चली जाती है, अगर हम बात करें तो ये हमारे इधर ये पार्ट आ गया है कौन सा, ऐसे लिख लेंगे बांग्लादेश, बांग्लादेश। और बांग्लादेश में इसको क्या कहते हैं? बांग्लादेश में कहते हैं इसको पद्मा नदी। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? पद्मा नदी। बात क्लियर हो गया? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताएंगे सारे के सारे बच्चे प्लीज। एक एक चीज़ें मैं साथ के साथ आप लोगों को नोट भी करवा रहा हूँ, और क्योंकि एग्जाम में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन है वो इससे बनते हैं जो उत्तराखंड में आप लोगों ने देखा है, जो उत्तराखंड से नदियाँ आपकी निकलती हैं, यहाँ से सबसे ज़्यादा जो है इससे क्वेश्चन आपके बनेंगे। ठीक है भाई, आगे बढ़े, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से बताइए फटाफट से। अब यहाँ पर गंगा की, क्योंकि आज ही मैं गंगा आ, गंगा की सहायक नदियों का मैप आपको बताऊंगा, क्योंकि सारा तो नहीं पढ़ा सकता इसमें, मतलब एक एक नदियों को। तो ये गंगा नदी आप लोग इस तरह से इसको खींच लेंगे और कुछ नदियों के हम लोग जानेंगे कौन-कौन सी नदियां इसमें मिलती हैं। ठीक है, फरक्का बनता है हुगली नदी के पास, जब ये मिलती है तो फरक्का डैम बनता है। अब हम लोग देखेंगे कि इसमें कौन-कौन सी जो नदियां हैं वो इसमें आ, आ, इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, सहायक नदियां हम लोग इसकी देखेंगे। ठीक है, तो जल्दी से देखेंगे सहायक नदियां कौन-कौन सी होंगी गंगा की, बताइए जल्दी से। तो सहायक नदियां लिखेंगे आप लोग जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले लिखेंगे रामगंगा। ऊपर से एक नदी मिल रही है जिसका नाम है रामगंगा, रामगंगा रिवर। फिर लिखेंगे घाघरा, घाघरा लिखेंगे फटाफट से, इसे लिखेंगे घाघरा। फिर लिखेंगे गोमती, नहीं गोमती पहले मिल जाती है, गोमती, घाघरा, गंडक। फिर लिखेंगे कोसी, कोशी, फिर लिखेंगे कोसी, कोसी रिवर। ठीक है, ये तो ऊपर से मिलने वाली इन नदियों के आप लोगों को ध्यान में रखना है नाम। ठीक है, और इधर से अगर मैं बात करूं आप लोगों से तो एक नदी आप लोग देखेंगे वो मिल जाएगी आपकी यमुना नदी। ठीक है, पटना के पास आप लोगों को यहाँ पर, पटना के पास यहाँ पर मिलेगी सोन नदी, सोन रिवर, आप लोगों को ये भी याद रखना है। मतलब ये ऐसी नदियां हैं जो बिल्कुल मेजर रिवर है और आप लोगों को ध्यान में रखना ही रखना है। ठीक है, मतलब इनके किरम आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़े भाई, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताइए। इस मैप को सारे बच्चे जो हैं बना लेंगे, और क्योंकि एग्जाम मैप पे ही आपको फिल करनी है चीज़ें, मैप से बाहर जाएंगे नहीं चीज़ें। याद हो गया सभी को? नहीं हो गया?
जल्दी से मुझे बताएंगे फटाफट से, ठीक है। अब मैं इसके कुछ आप लोगों को फैक्ट लिखवा देता हूँ, मतलब इस एग्जाम से रिलेटेड चीज़ें मैं जो हूँ आप लोगों को लिखवा देता हूँ, ठीक है। आगे अगर हम लोग चलेंगे तो देखिए इसमें से ना एक होती है डिस्ट्रीब्यूटरीज, वित्रिका। हुगली क्या है? एक वित्रिका है, मतलब पानी को डिवाइड करने वाली नदी। तो यहाँ से ये सोन नदी तो मिल रही है, परंतु हुगली नदी से निकलती है, तो आप लोग लिखेंगे हुगली, जहां पर फरक्का बांध बन रहा है। तो ये भी आप लोग जो है नोट करेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक लिखेंगे, लिखेंगे इसमें आप लोग लिखेंगे तिमसा, एक नदी तिमसा और मिलती है, ये मैं आपको करूंगा तिमसा मिलेगी। यमुना नदी की सहायक नदियां साथ के साथ लिखेंगे चंबल नदी, मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यमुना रिवर है, ठीक है, तो यमुना में, यमुना में कौन सी मिल रही है? चंबल नदी मिलेगी। ये मैप बना लीजिएगा फटाफट से। और जो चंबल नदी है इसमें मिलती है, आप लोग लिखेंगे, लिखेंगे चंबल में लिखेंगे बनास और शिप्रा, जो उज्जैन, उज्जैन भी यहाँ तक का पानी आता है इसमें, याद रखेंगे, ठीक है। और एक यमुना में आप लोग याद रखेंगे, यमुना में एक मिलती है आपकी बेतवा, बेतवा नदी, ठीक है। तो ये मैप आप लोगों को, और एक और लिख लेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आसपास ही मिलती है, इसका नाम है केन नदी, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। क्लियर होगी बात सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं? तो ये था गंगा नदी का एक ओवरव्यू मैप के माध्यम से। अब इससे रिलेटेड फैक्चुअल डेटा हम लोग लिख लेते हैं, मतलब इससे रिलेटेड एग्जाम में क्या-क्या फैक्ट आ सकते हैं। तो जल्दी से लिखेंगे फैक्ट, आप मैप पर ही लिख लेंगे कहीं से। ये गंगोत्री कहाँ से कहाँ से निकलती है, ओरिजिन क्या है इसका? गोमुख। और गोमुख क्या है? इट इज ए ग्लेशियर, ये ग्लेशियर है, ये भी आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। कहाँ पर है? उत्तराखंड के उत्तरकाशी में, गंगोत्री में। टोटल लेंथ किसकी कितनी है इसकी? 2525 किलोमीटर है। तीन देशों में, भारत, आप लोग भारत और बांग्लादेश, भारत और बांग्लादेश में ये फैलती है, ये भी आप लोग जो है याद रखेंगे। कहाँ गिरती है ये? बे ऑफ बंगाल में, बे ऑफ बंगाल में गिरेगी। और क्या बनाती है प्यारे बच्चों? ये डेल्टा बनाती है। डेल्टा का मतलब क्या है? पानी के साथ जो सिल्ट्स, धूल, डस्ट, गाद है, मिट्टी है, उसको ले जाकर इकट्ठा करना, दैट इज डेल्टा, आप लोग याद रखेंगे। एस्चुरी क्या होती है? नदियां गड्ढा बना देती हैं, उसे एस्चुरी कहते हैं। नदियां अपने साथ पत्ते, मिट्टी, पत्थर, कंकड़ लेके गई और समुद्र के किनारे जमा कर दिया, वो डेल्टा बन गया। तो कौन सा डेल्टा बनाती है? वर्ल्ड का सबसे बिगेस्ट डेल्टा, उसका नाम है सुंदरवन डेल्टा, ठीक है, ये आप लोग याद रखेंगे।
आगे क्लियर होगी सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताएंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और ब-, सुंदरबन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा भी डेल्टा है और बड़े के साथ साथ सबसे हाईली एक्सपेंडेड, मतलब तेजी से विस्तार होने वाला डेल्टा भी है। तो ये भी आप लोग जो हैं प्यारे बच्चों याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। आगे बढ़ें, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? तो मैंने आप लोगों को गंगा नदी का इम्पोर्टेंस आपको बता देता हूँ। हिंदुओं में सबसे ज़्यादा मानी जाती है, होली, होलीएस्ट रिवर है, भारत की सबसे ज़्यादा आस्था है। और लगभग भारत के, लगभग भारत के एटी परसेंट, अ, एटी परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन गंगा नदी पर डिपेंड करती है, उनकी इकोनॉमी और बहुत सारी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से भारत के एनवायरनमेंट इकोलॉजी को स्ट्रोंग बनाती है, भारत की लैंड को, ज़मीन को फर्टाइल बनाती है, जीव जंतु पेड़ पौधे उन सबको पानी और साथ में हमारे यहाँ पर हाइड्रो पावर प्लांट्स और बहुत सारे ऐसी परियोजनाओं की हमारी मदद करती है। तो Ganga river is a backbone of India because Indian economy depends on the Ganga river system. तो ये आप लोग देखते हैं कि पूरे उत्तर भारत में गंगा और उसकी सहायक नदियां पूरे उत्तर भारत में अपने पानी की वजह से, अपने वाटर प्रेजेंस की वजह से सबकी रोजी रोटी चलाती है। बात क्लियर है? चाहे आप मेले देखिएगा इस पे लगते, और हिंदू धर्म में तो आप लोग इसकी इंपॉर्टेंस देखते ही देखते हैं। बात क्लियर होगी सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं? आगे मुझे बढ़ा बताएंगे फटाफट से। आगे इसमें एक छोटा सा टॉपिक और मतलब रह गया। जब ये भारत है, ये मतलब मैंने भारत आपको बताया था, ठीक है, ये मैप भी बना लीजिएगा सारे बच्चे। और बा-, हमने इस मैप के माध्यम से देखा कि हमने देखा कि नीचे, नीचे जो है ये बांग्लादेश है, मतलब ये, ये जो नीचे है आप लोगों का ये बांग्लादेश है, ये बांग्लादेश हो गया, ये भारत, और गंगा निकलती है यहाँ से और ये गंगा आ गई, मतलब ये गंगा और ये बांग्लादेश। अब इस मैप को हम लोग क्या करेंगे, इसको एक लाइन खींचेंगे, यहाँ पर लिखेंगे भारत और यहाँ पर लिखेंगे बांग्लादेश, बांग्लादेश, ठीक है। मतलब ये वाली लाइन है, ये जो लाइन है मैंने यहाँ पर खींच दी है। अब ये गंगा नदी आ गई है, तो यहाँ पर तो क्या है, ये गंगा भारत में एंट्री होने के, बांग्लादेश में एंट्री होने के बाद इसको कह क्या कह दिया हमने, पद्मा। अब ये बांग्लादेश है, बिकॉज ये मैंने आपको बताया था ना, ये ट्रायंगल जो है इसको ट्रायंगल बना लेते हैं बड़े आकार में ताकि मैं लिख सकूं। ये क्या है, ये पूरा बांग्लादेश। तो इसमें आप लोगों को मैं शायद ही बता भी चुका हूँ। तो यहाँ पर एक नदी है, इसका नाम है ब्रह्मपुत्र। नहीं, एक, एक, एक नदी हम लोग पढ़ेंगे ऊपर जो आती है भारत में, यहाँ से एक नदी आप मानसरोवर पढ़ाई थी ना, अभी मैं ब्रह्मपुत्र पढ़ाऊंगा, तो ब्रह्मपुर होते होते ब्रह्मपुत्र आ गए, तो ये ब्रह्मपुत्र यहाँ से आ गए, ठीक है, ये ब्रह्मपुत्र आ गई। और ब्रह्मपुत्र यहाँ पर, ये तो पद, ये तो पद्मा हो गई, लेकिन ब्रह्मपुत्र किस नाम से जानी गई, ब्रह्मपुत्र जानी गई यहाँ पर जमुना नाम से, जमुना। और ये जब नीचे आगे चली तो इनमें एक मेघना नदी मिल जाती है, मेघना।
और इसे फिर पूरे संयुक्त रूप से आगे आगे इसको हम लोग इस गंगा को गंगा को ब्रह्मपुत्र को यानी पद्मा और जमुना मिलकर क्या बन जाती हैं? मेघना बन जाती है। बात ये सबको समझ में आ गया नहीं? हाँ या ना में जवाब देंगे सारे बच्चे। पद्मा गंगा का नाम बांग्लादेश में, जमुना ब्रह्मपुत्र का नाम बांग्लादेश में, पद्मा और जमुना मिली मेघना में, क्या बन गई? मेघना। कहां पर बात चल रही है? ये बांग्लादेश की बात चल रही है। बात क्लियर है सभी को? कोई दिक्कत तो नहीं भाई? हाँ या ना में जवाब देंगे सारे बच्चे। उम्मीद करता हूँ ganga River System का जो भी एक्सपेक्टेड चीज़ें थी आप लोगों को एग्जाम में <coughs> मैंने बता दी हैं, इससे बाहर आपके अब कोई एग्जाम में नहीं जाएगा, मतलब आप लोगों को आ जाएगा। ठीक है, गंगा नदी के किनारे आपको याद रखने कानपुर, प्रयागराज, बनारस, पट, पटना, फतेहपुर, फर्रुखाबाद, भागलपुर, ये सारे क्षेत्र जो हैं आप लोग इसी पे याद रखेंगे। ठीक है, और साथ में नमामि गंगे परियोजना याद रखेंगे फर्स्ट ऑफ जुलाई 2014 से, 1 जुलाई 2014 से नमामि गंगे आप लोग याद रखेंगे, नमामि गंगे परियोजना, नमामि गंगे। डेट वगैरह एग्जाम में आ जाती है तो यहीं पर आप लोग नोट कर लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आगे बढ़ें, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? जल्दी से मुझे बताएंगे। और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ganga River System. इसकी जितनी सहायक नदियां हैं, जैसे यमुना रिवर है या इसकी और भी जो भी मैंने नदियां कराई हैं, ये मैं अगले लेक्चर में आप लोगों को एक एक करके सारी नदियां करा दूंगा, कौन सी कहाँ निकली, इनका भी हम लोग मैप के माध्यम से पढ़ेंगे। ठीक है, समझ में आ गया सभी को या दोबारा बताऊं? ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताइए फटाफट से।